हेलो गाइस, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं Deepak Builders & Engineering के आईपीओ के बारे में। ये आईपीओ 21 अक्टूबर से 23 अक्टूबर तक ओपन रहने वाला है अप्लाई करने के लिए। अभी आज ये आईपीओ फर्स्ट डे में ही सिक्स टाइम से ज़्यादा ओवर सब्सक्राइब हो चुका है, यानी शुरुआत से ही इस आईपीओ में अच्छी खासी डिमांड हमें देखने को मिल रही है। तो इस वीडियो में हम सबसे पहले इसके ग्रे मार्केट प्रीमियम की बात करेंगे, उसके बाद कंपनी के आईपीओ की डिटेल्स, कंपनी क्या बिजनेस करती है, इस इंडस्ट्री में क्या फ्यूचर है, कंपनी के की फाइनेंशियल्स एंड फंडामेंटल्स को डिटेल में डिस्कस करेंगे और मेरा क्या ओपिनियन रहने वाला है, अप्लाई करना चाहिए या नहीं, लास्ट में इसकी बात करेंगे, इसलिए वीडियो को पूरा देखिएगा। सबसे पहले अगर हम इसके ग्रे मार्केट प्रीमियम की बात करें तो इसका करंट GMP 61 के अराउंड चल रहा है, यानी हमें इसमें करीब 30% के आसपास एस्टिमेटेड लिस्टिंग गेन देखने को मिल सकता है। मतलब एक लॉट में साढ़े चार हज़ार रुपये के आसपास प्रॉफिट देखने को मिल सकता है अंदाजन। ये सिर्फ एक अंदाजा लगाया जा रहा है करंट GMP के हिसाब से। GMP जो है वो कभी भी चेंज हो सकता है, इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। अब कंपनी के बिजनेस के बारे में बात करें तो Deepak Builders and Engineering India Limited ये एक इंफ्रास्ट्रक्चर एंड कंस्ट्रक्शन कंपनी है। ये लोग लार्ज स्केल पर काम करते हैं, जैसे hospitals, stadiums, residential complex, industrial buildings और रेलवे स्टेशन के कंस्ट्रक्शन एंड अपग्रेडेशन का काम भी ये कंपनी यहाँ पे करती है। ये कंपनी जिन प्रोजेक्ट्स पे काम करती है वो मोस्टली टर्नकी प्रोजेक्ट्स होते हैं। इसका मतलब है कि वो पूरा प्रोजेक्ट खुद हैंडल करते हैं from planning to construction. Company का काम मेनली पंजाब, हरियाणा, उत्तराखंड और दिल्ली एनसीआर में होता है। इनका फोकस रेलवे स्टेशन के डेवलपमेंट, हॉस्पिटल्स और इंडस्ट्रियल बिल्डिंग प्रोजेक्ट्स पर ज़्यादा है। कंपनी के कुछ बड़े क्लाइंट्स हैं जैसे नॉर्दर्न रेलवे, आईओसीएल और काफ़ी अलग अलग स्टेट्स की पीडब्ल्यूडी भी इनके क्लाइंट्स में शामिल है। ये कंपनी काफ़ी प्रोजेक्ट्स गवर्नमेंट एजेंसीज के लिए भी हैंडल करते हैं। अब देखिए, अगर हम इस इंडस्ट्री की बात करें तो इंडिया में इंफ्रास्ट्रक्चर एंड कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री बहुत तेजी से ग्रो कर रही है। गवर्नमेंट के कई सारे इनिशिएटिव जैसे smart city mission and investment in urban development से कंस्ट्रक्शन कंपनीज के लिए काफ़ी सारी अपॉर्चुनिटीज यहाँ पे निकल के आती हैं। तो आने वाले टाइम में इस सेक्टर के यहाँ पे अच्छी खासी ग्रोथ प्रोजेक्ट की जा रही है। अब चलिए हम क्विकली इस आईपीओ की डिटेल्स की बात कर लेते हैं। इस आईपीओ का प्राइस बैंड यहाँ पे 192 से 203 रुपीस पर शेयर का रखा गया है। टोटल इशू साइज यहाँ पे करीब 260 करोड़ रुपए का रखा गया है, जिसमें से फ्रेश इशू है करीब 260 करोड़ रुपए का और ऑफर फॉर सेल यहाँ पे करीब 42 करोड़ रुपए का रखा गया। ये चीज यहाँ पे अच्छी लगी कि ऑफर फॉर सेल यहाँ पे कम रखा गया। एक लॉट में यहाँ पे 79 शेयर्स रखे गए हैं, यानी आपको करीब चौदह हजार आठ सौ उन्नीस रुपए मिनिमम पे करने पड़ेंगे इस आईपीओ में अप्लाई करने के लिए। इस आईपीओ की जो टाइमलाइन होने वाली है उसको आप यहाँ पे स्क्रीन पे देख सकते हैं। अट्ठाईस अक्टूबर को इस आईपीओ की लिस्टिंग होगी और आप तेईस अक्टूबर शाम पाँच बजे तक इस आईपीओ में अप्लाई कर सकते हैं। इस इशू के ऑब्जेक्टिव की बात करें तो कंपनी जो फ्रेश इशू से पैसा उठाएगी उसका यहाँ पे अपनी डेट की पार्ट रिपेमेंट करने के लिए और कंपनी की वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट की फंडिंग के लिए इस पैसे का यूज़ किया जाएगा। चलिए अब हम इसके फाइनेंशियल्स की बात कर लेते हैं। सबसे पहले अगर हम इसके एसेट्स देखें तो एसेट्स हमें यहाँ पे ठीक ठाक दिखाई दे रहे हैं। एफ वाई ट्वेंटी फोर में कंपनी के एसेट्स थे यहाँ पे 558 करोड़ के आसपास। रिवेन्यू की बात करें तो रिवेन्यू भी हमें यहाँ पे अच्छा दिखाई दे रहा है। कंसिस्टेंट ग्रोथ हमें रिवेन्यू में देखने को मिल सकती है। एफ वाई ट्वेंटी फोर में कंपनी का रिवेन्यू था यहाँ पे 516 करोड़ के आसपास। उसके बाद प्रॉफिट आफ्टर टैक्स की बात करें तो कंपनी यहाँ पे लास्ट थ्री ईयर्स में प्रॉफिट में है।
एफ वाई ट्वेंटी टू में कंपनी का प्रॉफिट था 17 करोड़ के आसपास, एफ वाई ट्वेंटी थ्री में था 21 करोड़ के आसपास और एफ वाई ट्वेंटी फोर में कंपनी ने प्रॉफिट को अच्छा इंक्रीज किया है 60 करोड़ के आसपास। यहाँ पे एक चीज़ ध्यान देने वाली है कि कंपनी का जो रेवेन्यू है वो एफ वाई ट्वेंटी थ्री के मुकाबले एफ वाई ट्वेंटी फोर में इतना ज़्यादा इंक्रीज नहीं हुआ है, लेकिन जो प्रॉफिट है वो यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंक्रीज हुआ है। यानी कंपनी का जो प्रॉफिट मार्जिन है वो एफ वाई ट्वेंटी थ्री से एफ वाई ट्वेंटी फोर में यहाँ पे अच्छा खासा इंक्रीज हुआ है। उसके बाद नेटवर्थ की अगर हम बात करें तो वो भी कंपनी की ठीक ठाक है। Reserve and surplus are okay. Total borrowing की अगर हम यहाँ पे बात करते हैं तो कंपनी पे यहाँ पे अच्छा खासा डेट भी है। फाइनेंशियल ईयर 24 में कंपनी पे यहाँ पे टोटल 153 करोड़ का डेट है। आगे अगर हम इसके फंडामेंटल्स की बात करते हैं तो कंपनी की R O E and R O C यहाँ पे अच्छे है, 15% से काफ़ी ऊपर है, तो ये एक पॉजिटिव पॉइंट है। उसके बाद अगर हम कंपनी के प्रॉफिट मार्जिन की बात करें वो यहाँ पे 13 के आसपास है, विच इज़ गुड. कंपनी की जो डेट टू इक्विटी रेशियो है वो यहाँ पे 0.91 है, तो ये यहाँ पे थोड़ा सा ज़्यादा है। मेरे according debt to equity ratio अगर 0.5 से यहाँ पे कम होता है तो वो और भी अच्छा है। उसके बाद अगर हम कंपनी की प्राइस टू अर्निंग रेशियो यानी पी रेशियो की बात करते हैं तो वो यहाँ पे करंटली 12 के आसपास है। और अगर हम इसे इसके पीयर से कंपैरिजन करें तो इसका पी रेशियो यहाँ पे लोअर साइड में ही आता है, यानी इसकी वैल्यूएशन यहाँ पे ठीक ठाक की गई है, बहुत ज़्यादा इसकी वैल्यूएशन यहाँ पे नहीं की गई है। नाउ चलिए अब कंक्लूजन की बात करते हैं कि इस आईपीओ में अप्लाई करना चाहिए या नहीं। नाउ मैं अपना ओपिनियन शेयर कर देता हूँ, बट आपको कोई भी डिसीजन अपने अकॉर्डिंग अपना एनालिसिस ला के लेना है। ये वीडियो सिर्फ एजुकेशन पर्पस के लिए, कोई रिकमेंडेशन नहीं है मेरा। नाउ लिस्टिंग गेन के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम बात करें, सबसे पहले अगर हम इसका GMP देखें तो वो ठीक ठाक चल रहा है, हमारे 20% के पैरामीटर से काफ़ी ऊपर है। हालांकि GMP जो है वो कभी भी चेंज भी हो सकता है। उसके बाद सेकंड पॉइंट यहाँ पे आता है इसकी एंकर लिस्ट। इसकी एंकर लिस्ट की अगर बात करें तो वो यहाँ पे ठीक ठाक निकल के आई है। ऐसा भी नहीं है कि बहुत बड़े बड़े नाम इसकी एंकर लिस्ट में यहाँ पे शामिल हैं, लेकिन ठीक ठाक हम इसकी एंकर लिस्ट को यहाँ पे बोल सकते हैं। इसके बाद तीसरा हमारा पॉइंट यहाँ पे आता है इसकी वैल्यूएशन। तो इसकी वैल्यूएशन को भी हमने यहाँ पे देखा कि पी रेशो में इसके पीयर्स के कंपैरिजन में यहाँ पे इसकी वैल्यूएशन ठीक ठाक है। उसके बाद चौथा हमारा पॉइंट आता है इस आईपीओ की डिमांड। तो डिमांड तो हमने देखा कि फर्स्ट डे में ही इस आईपीओ की अच्छी खासी डिमांड हमें यहाँ पे देखने को मिल रही है। तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो इस आईपीओ में अप्लाई करने के लिए हमारे जो सारे पैरामीटर्स है वो यहाँ पे टिक हो रहे हैं। हालांकि देखिए कोई ऐसी कंपनी नहीं है जो अपने सेक्टर में स्पेशलिस्ट हो या कोई लीडिंग कंपनी हो, इसलिए यहाँ पे डिसीजन लेने में थोड़ा बहुत टाइम तो लग सकता है। पर्सनली मैं तो इस आईपीओ में फिलहाल की चीज़ों को देखते हुए इंटरेस्टेड हूँ। हालांकि आगे देखना रहेगा कि इसका GMP और सब्सक्रिप्शन कैसा रहता है। इसको मैं यहाँ पे Telegram पे अपडेट भी करता रहता हूँ, वहाँ पे आप ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आपको इस आईपीओ के बारे में क्या लगता है, आप क्या करने वाले हैं, अपना ओपिनियन कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर कीजिए। आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए। मेरा नाम है सुनील, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.